Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे खिली खिली नमकीन सेवियां। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में या शाम को स्नैक्स के रूप में बना सकते हैं। तो आइए बनाते हैं खिली खिली नमकीन सेवियां। इसके लिए पैन में हम दो चम्मच देसी घी डालेंगे। जैसे ही देसी घी गर्म हो जाए, हम इसमें आधा बाउल मूंगफली डाल देंगे और मूंगफली को रोस्ट करेंगे। मूंगफली हमारी रोस्ट हो गई है। इस स्टेज पर हम मूंगफली को बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच सरसों डालेंगे। जीरे और सरसों को अच्छे से चटकने दें। इसके बाद हम इसमें पाँच से छः कड़ी पत्ते डालेंगे। कड़ी पत्ते का टेस्ट नमकीन सेवियों में बहुत ही बढ़िया लगता है। अब हम बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे और प्याज को भून लेंगे। प्याज के हल्का सा सॉफ्ट होते ही हम इसमें बारीक कटी हुई अदरक और एक हरी मिर्च डाल देंगे। ये हरी मिर्च को मैंने लंबा कट किया है ताकि बच्चों को देते समय प्लेट में हरी मिर्च ना जाए। आप चाहें तो बारीक भी काट सकते हैं और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अदरक को भी हम दो मिनट भूनेंगे जिससे कि अदरक का भी कच्चापन चला जाए। प्याज को हमने पिंक या ब्राउन नहीं करना है। प्याज के सॉफ्ट होते ही हम इसमें बाकी की सब्जियां डाल देंगे। ये मैंने शिमला मिर्च, गाजर और बीन्स का यूज़ किया है। अगर आपके पास हरे मटर अवेलेबल हैं तो वह भी डाल सकते हैं। इनमें से कोई वेजिटेबल आप पसंद नहीं करते हैं तो वह स्किप कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए सब्जियों को हम प्याज के साथ ऐसे ही भूनेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने घी बहुत ही कम क्वांटिटी में डाला है क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में डालने से हमारी सेवियां चिपकी चिपकी बनती हैं। अगर आप खिली खिली seviyan बनाना चाहते हैं तो इसमें घी बहुत ही कम डालें। दो से तीन मिनट सब्जियों को प्याज के साथ हम ऐसे ही भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, पौना छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले डालने से पहले गैस की फ्लेम को लो कर लें जिससे कि मसाले हमारे जले नहीं। अब हम इसमें आधा बाउल पानी डाल देंगे जिससे कि सब्जियां हमारी अच्छे से गल जाएं। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे सब्जियों के सॉफ्ट होने तक ढककर पकाएंगे। पाँच से सात मिनट में सब्जियां सॉफ्ट हो जाती हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जियां हमारी सॉफ्ट हो गई हैं।
अब हम इसमें एक बाउल सेवियां डालेंगे। ये मैंने रोस्टेड सेवियों का यूज़ किया है, इसीलिए मैंने इसे रोस्ट नहीं किया है। अगर आप विदाउट रोस्टेड ले रहे हैं तो पहले सेवियों को रोस्ट कर लें, इसके बाद डालें। अब हम सेवियों को सब्जी के साथ दो तीन मिनट ऐसे ही पकाएंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर दें और सब्जी के साथ ऐसे ही पकने दें। इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हमने इतना डालना है कि हमारी सेवियों से डबल हो, मतलब कि हमने एक बाउल seviyan डाली हैं तो हम दो बाउल पानी डालेंगे। अगर आप दो बाउल seviyan बना रहे हैं तो चार बाउल पानी डालें। अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बॉईल आने तक वेट करेंगे। ये देखिए सेवियों में बॉईल आ गया है। अभी हम गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और इसे ऐसे ही पकने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, seviyan हमारी अब 80% तक पक गई हैं। आप देख सकते हैं इसमें पानी बहुत ही कम है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और पानी के ख़त्म होने तक इसे ढककर पकाएंगे। ये देखिए seviyan हमारी बिल्कुल रेडी हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें दरदरी पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे और जो हमने मूंगफली रोस्ट की थी वह डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। काली मिर्च को लास्ट में ही डालें। मिक्स करेंगे। अभी आपको seviyan चिपचिपी लग रही होंगी, लेकिन अभी आपने इसे सर्व नहीं करना है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और कम से कम 10 मिनट इसे ऐसे ही ढके रहने दें। इसके बाद अब ढक्कन हटाकर देखेंगे, आपकी seviyan खिली खिली बनकर रेडी हो जाएंगी। ये देखिए 10 मिनट हो गई हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी खिली खिली seviyan हमारी बनकर रेडी है। आप भी इस रेसिपी को फॉलो करके नमकीन सेवियों की रेसिपी एक बार ज़रूर बनाएं। आपकी seviyan भी खिली खिली बनेंगी और बहुत ही टेस्टी बनेंगी। हाँ तो फ्रेंड्स, सेवियों की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, good bye. आप हमारी ये रेसिपीज़ भी ट्राई कर सकते हैं।